तो hello friend, welcome back to my channel. दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung Galaxy में developer option जो होता है, developer option के 10 बेस्ट फीचर बताने वाला हूँ, या बोल सकते हैं 10 टॉप के फीचर बताने वाला हूँ। दोस्तों कैसे कहाँ कहाँ ये फीचर्स को यूज़ कर पाएंगे और एक्चुअल में ये फीचर मिलने कहाँ वाले हैं, तो एक एक चीज़ बताऊंगा, फुल डिटेल में बताऊंगा कहाँ कहाँ आप इसका यूज़ कर पाएंगे। दोस्तों तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो हेलो फ्रेंड, तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं आपको Samsung मोबाइल के developer option के 10 बेस्ट के फीचर बताने वाला हूं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाएंगे तो आप नीचे की तरफ आएंगे, आप देखेंगे यहाँ पर आपको कोई developer option नहीं मिल रहा है, नॉर्मल आपको सारे फीचर्स मिल रहा है। developer option को ऑन करने के लिए आपको जाना होगा अपने मोबाइल के अबाउट फ़ोन में। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे। सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में जाने के बाद आपको यहाँ मिल रहा है बिल्ड इन नंबर जो लिखा है, इस पर आपको 7 बार कंटिन्यू प्रेस करना है और आप देखेंगे आपसे पासवर्ड मांगेगा, जो भी आपका करंट का पासवर्ड होगा वो डालने के बाद जैसे ही आप आगे प्रोसेस करेंगे, आप बैक आएंगे इसके बाद तो आप देखेंगे आपको बाहर ये आपको developer option मिल गया। आप देख रहे होंगे developer option आपको यहाँ पर मिलने लगा है, जो कि पहले नहीं आ रहा था। उसके बाद आपको कर लेना है developer option को ऑन। यहाँ पर ऑन करेंगे तो सबसे पहले जो आपको दिख रहा होगा developer option automatic on हो गया है। उसके बाद दोस्तों सबसे पहला जो फीचर है इसका, ये मेमोरी रिलेटेड। जब आप मेमोरी को खोलेंगे दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहला फीचर तो ये आपको बताने वाला है कि कितनी रैम यूज़ हुई है। ये आप देख रहे हैं, पहले आपको बताएगा 3 घंटे में कितनी रैम यूज़ हुई है, two point four G B RAM use करी है आपने, परफॉर्मेंस नॉर्मल है, टोटल और एवरेज यूज़र 60 मिनट। अगर आप इसको देख रहे होंगे यहाँ पर, अगर आप चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि कौन-कौन सी ऐप ने इसको यूज़ करा और क्या-क्या यूज़ करा, तो आप देखेंगे नीचे आपको लिखा भी दिख रहा है मेमोरी यूजेस 86 प्रोसेस हुई हैं जो कि रैम में यूज़ हुई हैं, जो कि पिछले 3 घंटे में। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ सारी डिटेल मिल जाएगी कौन-कौन सी ऐप ने यहाँ पर यूज़ करा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप 3 घंटे के अलावा भी फिल्टर लगा के देख सकते हैं, 6 घंटे में आपके रैम कितनी यूज़ हुई, एवरेज परफॉर्मेंस क्या था, क्या-क्या ऐप्स यूज़ हुई, 12 आवर्स में क्या क्या हुई, और ये 1 डे तक। आप यहाँ पर एक दिन तक का डेटा पूरा देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ आपकी कितनी रैम यूज़ होती है, और एक एक की प्रोसेस तक भी आप चेक कर सकते हैं कि कहाँ आपकी मिस यूज़ हो रही है रैम। तो सबसे पहला फीचर ये था। तो दूसरा बताने वाला हूँ दोस्तों वो है स्टे अवेक के स्टे अवेक। दोस्तों स्टे अवेक होता क्या है दोस्तों, क्या है जब भी हम अपने मोबाइल को चार्ज पे लगाते हैं तो हमें क्या रहता है, बार बार देखना रहता है या कुछ ऐसा रहता है कि बार बार उसकी लाइट बंद ना हो, तो आप उसके लिए स्टे अवेक का ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद इसमें होगा क्या, जब भी आप अपने मोबाइल को चार्ज पे लगाएंगे इस फीचर को ऑन करने के बाद, तो आपके मोबाइल की लाइट कभी बंद नहीं होगी, मतलब जो उसका स्टैंड में मोड पे कभी नहीं जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा भी हुआ है screen will never be sleep while charging. जब भी आप इसको ऑन कर देंगे तो जब भी आपका मोबाइल चार्ज में लगा होगा कभी भी आपका जो उसकी लाइट है कभी भी बंद नहीं होगी। तो ये फीचर भी आप यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद जो तीसरा फीचर बताने वाला हूँ वो है बहुत ही शानदार फीचर। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, थोड़ा नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर यहाँ पर आपको मिलेगा क्विक सेटिंग का ऑप्शन जो दिख रहा होगा, quick setting and developer option. आपको इस पर जाना है। इस पर जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पर सेंसर ऑफ का, आपको कर लेना है इसको इनेबल। जैसे ही आप इसको इनेबल करेंगे, आप नोटिफिकेशन टगल को नीचे करेंगे तो आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है नया सेंसर ऑफ का, जो कि बहुत शानदार ऑप्शन है।
आप यहाँ पर सेंसर ऑफ को ऑन कर देंगे तो जितने भी आपके सेंसर डले हो, सेंसर लगे होंगे आपके मोबाइल में, सब वर्क करना बंद कर देंगे। कैसे? लाइक अब आप कैमरा खोलेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कैमरा भी चलना बंद हो गया। नीचे आपको दिख रहा होगा एरर आ गया, सिक्योरिटी पॉलिसी प्रिवेंट, कैमरा भी ऑन नहीं होगा। तो ये ऑप्शन इसलिए है कि आप जब भी कुछ ऐसा करना चाहते हैं, किसी को मोबाइल देते हैं, चाहते हैं कोई भी आपका सेंसर यूज़ ना करे, तो आप ये ऑन करके दे सकते हैं। प्राइवेसी के लिए बहुत अच्छा है, या कोई ऐप्स है जिसमें आप चाहते हैं कोई परमिशन लेके उसको यूज़ ना कर सके, तो आप इन सब चीज़ों को ऑन यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपके सारी चीज़ें ऑफ हो जाएंगी। तो दोस्तों जो उसके बाद मैं बताने वाला हूँ आपको फोर्थ फीचर, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, नीचे की तरफ आना होगा नेटवर्क में। यहाँ पर आप देखेंगे ये लिखा हुआ है नेटवर्क सेटिंग में, आपको यहाँ पर आना है। यहाँ पर देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है मोबाइल डेटा ऑलवेज एक्टिव। मतलब कि अगर आप इस फीचर को ऑन कर देंगे तो होगा क्या, अगर आप कहीं वाईफाई यूज़ करते हैं, अगर वाईफाई आप चलाते हैं, तो अगर वाईफाई का सिग्नल कहीं कम पड़ता है तो ये ऑटोमेटिक आपका मोबाइल का डेटा को ऑन कर लेगा। चाहे चाहे आपने मोबाइल का डेटा को ऑफ भी करके रखा हो तो बाय डिफ़ॉल्ट ऑन कर लेगा। इसका सबसे अच्छा फ़ायदा यह है कि अगर आप बार बार नेट कनेक्टिविटी नहीं छोड़ना चाहते हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जब भी आपकी वाईफाई की कनेक्टिविटी स्लो होगी तो ये बाय डिफ़ॉल्ट आपके मोबाइल के डेटा को ऑन कर लेगा, जो कि बहुत ही शानदार फीचर है। आप देखेंगे यहाँ पर लिखा भी हुआ है always keep mobile data active even when WiFi is active for fast work network switching, जो कि बहुत ही शानदार फीचर, जो मुझे लगता है बहुत ही शानदार फीचर है, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो पांचवा फीचर बताने वाला हूँ वो भी बहुत काम का है। आप यहाँ उसी के नीचे आएंगे थोड़ा सा, यहाँ पर आप देखेंगे ऑप्शन मिल रहा है डिफ़ॉल्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन। आप इस पर क्लिक करेंगे तो जब भी आप अपने मोबाइल को लैपटॉप, पीसी से कनेक्ट करते हैं तो बार-बार आपसे ये परमिशन मांगता है कि आपको क्या खोलना है। आप देखेंगे ये सब चीज़ें मांगता है, तो आप यहाँ पर डिफ़ॉल्ट परमिशन को सेट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर डिफ़ॉल्ट परमिशन को सेट कर सकते हैं। लाइक आप चाहते हैं कि जब भी आप अपने मोबाइल को पीसी, पीसी, लैपटॉप या कहीं भी कनेक्ट करें तो आपका मोबाइल चार्जिंग हो या ट्रांसफ़र इमेजेस हो, तो आप इसको बाय डिफ़ॉल्ट परमानेंट सेट कर सकते हो और वो ऑटोमेटिक वो वर्क करना चालू हो जाएगा, वही का वही वर्क करेगा, जो कि बार बार आपको वहाँ ऑप्शन प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये वर्क करना चालू हो जाएगा, जो कि शानदार फीचर है। उसके बाद दोस्तों जो मैं बताने वाला हूँ, नीचे की तरफ आएंगे आप, नीचे आएंगे आपको यहाँ इनपुट वाला जो ऑप्शन मिल रहा है वहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा है आपको शो टैप्स का। आप देख रहे होंगे आप जब इसको इनेबल करेंगे, इनेबल करने के बाद इसका फ़ायदा ये है कि अगर आप कहीं कभी कोई कोई वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं, अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्ड करते हैं, कल घर में अगर कोई पीपीटी बनाना हो तो अगर किसी को आपको ब्रीफिंग देना हो तो उसके लिए बहुत शानदार चीज़ है। आप यहाँ स्क्रीन रिकॉर्ड करते हैं तो आपको यहाँ देखेंगे आपको एक डॉट डॉट सा दिख रहा होगा, या अभी मेरी फिंगर दिख रही होगी, बट अगर मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग करूँगा तो वहाँ पर आपको शो टैप्स दिखेंगे। आप देखेंगे हल्का सा आपको टैप्स दिख रहे होंगे, दिख रहा होगा आपको हल्का हल्का सा टैप दिख रहे होंगे। तो ये टैप्स के लिए होता है। मैं आपको, आप देखेंगे स्क्रीन के यहाँ पर आपको टैब दिखने लग जाएंगे। तो ये आपके जहाँ जहाँ प्रेस करेंगे वो चीज़ होगी। जब भी आप स्क्रीन रिकॉर्ड करेंगे तो आपको रिकॉर्ड करने के बाद देखेंगे आपको उसका यूज़ पता लग जाएगा कैसे यूज़ होता है, जो कि शानदार फीचर है।
उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे आप, जो और मैं बताने वाला हूँ और शानदार। आप देखेंगे जब भी आप अपने मोबाइल को अगर मान लीजिए यहाँ पर ओपन करते हैं तो ये आप जो एनिमेशन वर्क करता है तो ये एनिमेशन वर्क कैसे करता है आप देख रहे हैं कितना फास्ट। इससे क्या होता है कि Samsung के मोबाइल से कोई सा भी मोबाइल हो एनिमेशन के कारण कभी कभार हैंगिंग होते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो आप यहाँ पर ये आपको इतने सारे एनिमेशन दिख रहे होंगे, ये वाले एनिमेशन को आपको कम कर लेना है या ऑफ कर देना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये वन एक्स पे होते हैं, चाहे तो आप सबको ये तीन तीन दिए हुए हैं इकट्ठे, आपको दिख रहा होगा विंडो एनिमेशन, ट्रांजिशन एनिमेशन और एनिमेटर ड्यूरेशन, ये सबको आपको कम कर देना है या ऑफ कर देना है। जब भी आप उसको ऑफ करेंगे आप आपको यूज़ करके देखेंगे कितना फ़र्क है। जो पहले मैं यूज़ कर रहा था कैसे हो रहा था, अब आप देख रहे होंगे कितना फास्ट वर्क कर रहा है। तो एनिमेशन को आप यहाँ से ऑन ऑफ कर देंगे जिससे आपकी स्पीड मोबाइल की बढ़ जाएगी, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो मैं बताने वाला हूँ आपको नेक्स्ट फीचर, उसके लिए यह है, नेक्स्ट फीचर ये है, आपको दिख रहा होगा फोर्स डार्क मोड का। ये भी बहुत शानदार फीचर है दोस्तों, इसका यूज़ मैं आपको करके बताता हूँ। आप देखेंगे दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल में फेसबुक, आप देखेंगे जैसे ये फेसबुक चलाते हैं, अगर आपने अगर डार्क मोड को इनेबल भी कर रखा है तो मैं आपको करके बताता हूँ। लाइक मैंने यहाँ डार्क मोड को, मैं यहाँ से डार्क मोड को इनेबल कर लेता हूँ, या मोबाइल को आपने डार्क मोड को इनेबल कर लिया। इनेबल करने के बाद भी होगा क्या, आपकी कुछ ऐप्स ऐसी होंगी जो डार्क मोड को सपोर्ट नहीं करती। कैसे, मैं आपको बता देता हूँ। लाइक मैंने यहाँ पर गया, मैंने यहाँ पर ये फेसबुक को ओपन करा, आपको मैं अपने फेसबुक पे ले चलता हूँ। तो आप देखेंगे ये फेसबुक मैंने ओपन कर लिया है, बट ये अभी डार्क मोड पे इनेबल है, सब कुछ डार्क मोड पे होगा, बट फेसबुक डार्क मोड पे नहीं चल रही है क्योंकि वो उसमें इनेबल वर्क नहीं हो रही। तो आप यहाँ पर इसका जो ऑप्शन है डिफ़ॉल्ट developer option में जाके फोर्स का, जो कि मैं बताने वाला हूँ डार्क मोड का, इसमें क्या होगा, जो ऐप सपोर्ट भी नहीं करती वो उन ऐप्स को भी कोशिश करता है कि हंड्रेड परसेंट तो नहीं, कुछ कुछ ऐप्स पर बिल्कुल सपोर्ट करता है और वहाँ पर आपकी जो स्क्रीन है ब्लैक, मतलब आपका डार्क मोड वहाँ पर इनेबल हो जाता है। तो कैसे, तो मैं आपको यूज़ करके बता देता हूँ। ये डार्क मोड को मैंने इनेबल करा, इनेबल करने के बाद अब आप देखेंगे, अब मैं फेसबुक को बंद करके वापस से ऑन करता हूँ। फेसबुक को मैंने बंद करके, आप देख ही सकते हैं कि अभी मैंने फेसबुक को सिर्फ बंद करके ही चालू करा था और आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्लैक बैकग्राउंड या बोल सकते हैं डार्क बैकग्राउंड यूज़ होने लगा है। तो यह वाली हर ऐप्स में काम करता है। लाइक अगर आप अमेज़न यूज़ करते होंगे तो अमेज़न पे भी नहीं आता था, बट आप अमेज़न, फ्लिपकार्ट सब पे आप डार्क मोड का ऑप्शन का यूज़ कर पाएंगे। तो ये आप ऐसे इसका यूज़ कर सकते हैं, जो कि बहुत शानदार फीचर मुझे लगता है। जो उसके बाद जो बताने वाला हूँ फीचर दोस्तों वो है विड्थ को लेकर। आप देख रहे होंगे जो यहाँ स्क्रीन का साइज़ है आपको दिख रहा होगा कितना बड़ा है, तो आप स्क्रीन के साइज़ को भी एडजस्ट कर सकते हैं। स्क्रीन के साइज़ में कितनी आपको देखो बताता हूँ कैसे। तो यहाँ पर आप जाएंगे, यहाँ पर आपको मिलेगा, देखिए ड्राइंग वाले एक ऑप्शन पे आपको एक ऑप्शन मिलने वाला है जिसका नाम है मिनिमम विड्थ। आपको उस पर क्लिक करेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट ये चार सौ ग्यारह का विड्थ रहता है। अगर यहाँ पर अगर आप ज़्यादा विड्थ डालेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर क्या हुआ। लाइक मैंने यहाँ पाँच सौ डाल दिया, अब आप स्क्रीन देखिएगा कैसा होगा।
जो स्क्रीन की कैपेसिटी है वो छोटी हो जाएगी, मतलब बोल सकते हैं जूम, जो उसका जूम है वो कम हो जाएगा। आप देख सकते हैं कितने सारे इकट्ठे दिखने लग गए। और अगर आप चाहते हैं कि कुछ बड़ा देखना आपको, मतलब किसी को कुछ बड़ी चीज़ें देखनी है, जूम करके देखना है, तो आप यहाँ विड्थ को डिक्रीज़ कर देंगे। जैसे बाय डिफ़ॉल्ट 411 रहता है तो मैं यहाँ 300 डाल दूंगा, तो आप देखेंगे अब जो स्क्रीन आएगी या बोल सकते हैं जो डिस्प्ले आएगा अब ये जूम होके आएगा। आपको दिख रहा होगा सब चीज़ें जूम होके दिख रही हैं। तो आप यहाँ पर विड्थ का यूज़ करके अपने हिसाब से जैसा भी आप इसको करना चाहें आप यूज़ करके इसको यूज़ कर सकते हैं। जो कि बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप लगाएंगे 411 करके कर देंगे तो जैसी पहले स्क्रीन थी वैसी की वैसी वापस सेट हो जाएगी, जो कि शानदार फीचर मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा यूजेबल है, नॉर्मल फीचर है। उसके बाद दोस्तों जो लास्ट फीचर बताने वाला हूँ वो थोड़ा काम का फीचर है। दोस्तों क्या होता है आजकल, क्या है जो बड़े-बड़े गेम्स होते हैं, अगर कुछ लोग कार्ड यूज़ करते हैं, बाकी मोस्टली लोग तो एसडी कार्ड तो यूज़ नहीं करते, कुछ लोग कार्ड यूज़ करते हैं, बट होता क्या है कुछ गेम्स या ऐप्स जो होती हैं बाय, बाय डिफ़ॉल्ट फ़ोन की मेमोरी में ही इंस्टॉल होती हैं। वो चाहते हैं कि वो सारा डाटा जो भी हो गेम्स का या कहीं का भी वो उनके एसडी कार्ड में इंस्टॉल हो, तो वो उसके लिए वाला फीचर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको करना क्या होगा, एक ऑप्शन मिलता है force allow app on external, आपको उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जितना भी आप चीज़ें इंस्टॉल करेंगे सब आपकी एसडी में या बोल सकते हैं आपकी कार्ड मेमोरी में ही सेव होगा, आपके पास इंटरनल मेमोरी में कोई भी चीज़ सेव नहीं होगी, तो आप इनका यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये अपडेट थे या बोल सकते हैं 10 फीचर जो मैंने आपको बताए। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी हो तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को आप शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, तो नीचे आपको Subscribe का बटन दिख रहा होगा, तो प्लीज़ Subscribe के बटन को दबाना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलना, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।